और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आप सभी को वेलकम करता हूं आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। यार मैं हूं गौरव मुंद्रा, जो आपको पढ़ाता है एसपी, ओसीएम एंड आपका फेवरेट सब्जेक्ट इकोनॉमिक्स भी है ना दोस्तों। तो यार पहले तो ये बताओ यार कैसे चल रही है पढ़ाई, एकदम अच्छे से जोर शोर में लगे हो कि नहीं? दोस्तों आज हम करने वाले इकोनॉमिक्स, लेकिन इससे पहले अगर मैं बता दूं, अगर कोई बच्चा हमारे चैनल पे पहली बार आए तो मेरे दोस्त हम ना यार एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। If by chance आप इकोनॉमिक्स सीखने में इंटरेस्टेड नहीं हो, आप कोई दूसरे स्टैंडर्ड के हो, दूसरे क्लास के बच्चे हो, तो यार आपको क्या करना है, आपको पूरी तरह से चैनल को पूरी तरह से चेकआउट करना है, प्लेलिस्ट के सेक्शन में जाना है, आप जो भी टॉपिक देखना चाहते हो ना देखो, अच्छे से कंसेप्ट को समझो और एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर करो। और उसी के साथ ही साथ अगर आप चाहते हो कि सर हमें कुछ और भी टॉपिक सजेस्ट करने हैं आपको, तो कमेंट सेक्शन बना है ना यार, कमेंट सेक्शन पे आप अपने सजेस्टेड टॉपिक लिखिए। यहाँ पे मेरा इंस्टाग्राम आईडी, आप मुझे यहाँ पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए अब सीधा चलते हैं अपन अपने पुराने बच्चों से। दोस्तों देखो यार आज इकोनॉमिक्स चल रहा है ना, लेकिन इकोनॉमिक्स पे आज हम कौन सा लेक्चर नंबर वन कर रहे हैं, वो भी लेसन नंबर फिफ्थ का। लेकिन दोस्तों ये लेसन नंबर फिफ्थ से बढ़ने पे पहले मैं चाहता हूँ याद करो इकोनॉमिक्स में अब तक हमने क्या सीखा। देखो यार दोस्तों लेसन नंबर वन क्या था, हमने जाना कि इकोनॉमिक्स होता क्या है, माइक्रो क्या होता है, मैक्रो क्या होता है, है ना। याद करने की कोशिश करो जैसे मैं आपको कहते जा रहा हूँ। सेकंड लेसन में हमने सीखा मनी। यार ये तो बहुत बच्चा वाला लेसन था, है ना, एकदम फ्री के मार्क्स थे। इनफैक्ट ये कभी कभार तो एग्जाम में आता भी नहीं है। फिर तीसरा था जो आपको राहुल सर ने सिखाया था, और वो था दोस्तों न्यूमेरिकल्स वाला, चलिए उसको साइड में रखते। और जो फोर्थ लेसन था वो था दोस्तों हमारा महाराष्ट्र के बारे में, है ना, महाराष्ट्र की इकोनॉमी के बारे में। और दोस्तों आज हम है लेसन नंबर फिफ्थ में, और वो है दोस्तों rural development in India. अब देखो यार मुझे आप बताओ पहले तो, चलो मैं क्या कह रहा हूँ आपसे, मेरी बात, बात सुनना है। यहाँ पे ये जो लेक्चर है स्टार्ट हो गया, आपकी ड्यूटी है पूरी स्टार्ट टू एंड देखना है, ठीक है, है ना। मेरी फीस याद है कि नहीं, या बच्चे भूल गए? फिर उसके साथ ही साथ दोस्तों आपको अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना है और सब साथ में मिलकर इकोनॉमिक्स पढ़ो और अच्छे मार्क्स स्कोर करो। कहाँ पे मिलेगा बाकी हमारे लेक्चर्स तो आपको पता ही है, jrtutorials पे ही आते हैं ना। चलिए अब पूरी तरह से पूरा फोकस यहाँ पे rural development in India. देखो यार दोस्तों आप हर जगह सुनते हो हमारे जो इंडिया है ये एक डेवलपिंग नेशन है। आप चाहते हो कि नहीं, आप जहाँ रहते हो, हमारा जो प्यारा देश है इंडिया, ये कभी ना कभी जाकर एक सुपर पावर नेशन बने। आप चाहते हो कि नहीं? बिल्कुल चाहते हो, है ना। जी जान से मेहनत करोगे सो that हमारा एक इंडिया जो है, हमारा देश प्यारा, ये एक ऐसे लेवल पे पहुंचे कि कोई भी हो नहीं हो, कोई भी नहीं हो टक्कर में, है ना। चाहते हो कि नहीं ऐसा? लेकिन दोस्तों मुझे एक बात बताओ, अब कोई एक ऐसा एरिया है हमारा इंडिया में, जैसे मुंबई हो गया, अब यहाँ पे आपको भी पता है मुंबई एक कितना डेवलप्ड एरिया है, है ना। लेकिन दोस्तों इंडिया क्या सिर्फ एक मुंबई तक ही सीमित है? नहीं ना। इंडिया का जो कोना कोना जो है दोस्तों, अगर वो डेवलप होगा तभी पूरा इंडिया जो है एक सुपर नेशन कंट्री बनेगा। नहीं तो फिर क्या होगा यार, इंडिया में इतना बड़ा इंडिया है दोस्तों, आपको भी पता है हमारा देश इतना बड़ा है, लेकिन इंडिया के ना कुछ कुछ एरिया ही डेवलप्ड है, कुछ कुछ स्टेट ही डेवलप है।
ऐसे तो हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, हम सभी को साथ में मिलकर चलना होगा। मतलब कि हमारा जो इंडिया है, यहाँ पे जितने भी स्टेट है, यहाँ पे जितनी भी आप कह सकते हो गली है, जितने भी रोड है, जितनी भी सोसाइटी है, जितना भी जगह है, जो पूरा इंडिया का लैंड कवर करता है, हम सभी को साथ में आगे बढ़ना है। तो उसी के साथ दोस्तों ये चैप्टर को लाया गया, वो था दोस्तों rural development in India. मतलब कि यार अब जो सेक्टर डेवलप्ड है उसे तो डेवलप करो, लेकिन उसे डेवलप करने के चक्कर में इंडिया के देश में, आज जो हमारा देश है, यहाँ पे ऐसा कुछ सेक्टर्स है जो एकदम इग्नोर हो जाते हैं। और अगर हमें सुपर पावर बनना है तो इंडिया का हर एक पार्ट, हर एक कोना एकदम अच्छे लेवल पे होना चाहिए। तो आज उस कोने को हम सीखेंगे और वो जो कोना है दोस्तों वो है रूरल, रूरल एरियाज। देखो यार दोस्तों रूरल एरियाज ऐसे एरियाज जहां पे ना आपको इंफ्रास्ट्रक्चर यानी कि दोस्तों बड़ी बड़े इमारतें देखने को कम मिलती है, वहां पे आपको बड़े बड़े फैक्ट्रीज देखने को कम मिलती है। रूरल इसका मतलब दोस्तों एक ऐसा एरिया जहां पे जो लोग है ना अपना जो लाइवलीहुड वो लोग कैसे जीते पता है, एग्रीकल्चर करके। रूरल एक ऐसा जगह जहां पे एग्रीकल्चर की इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, यहाँ पे और कोई दूसरा काम नहीं चलता, यहाँ पे लोगों का जो घर चलता है वो सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर के थ्रू चलता है। इसलिए जब भी आप एक रूरल एरिया में जाओ, यहाँ पे ना आपको ऐसे बड़ी बड़ी इमारतें देखने को नहीं मिलेगी। अब सोचो दोस्तों, जहाँ पे लोग जो है ना उनका घर सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर पे चल रहा है, तो गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि नहीं कि वो जो लोग हैं जो पूरी तरह से सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर पे डिपेंड है, उनकी मदद तो करनी पड़ेगी ना। उनकी मदद करेंगे, उनकी सहायता करेंगे तो सब कैसा एक परिवार बनेगा। इंडिया क्या है दोस्तों, एक परिवार है। अगर परिवार के लोग हमारे आगे जाएंगे तो ओवरऑल बेनिफिट किसको आएगा, इंडिया को। क्योंकि दोस्तों हर एक कोना हमारे नेशन का एकदम डेवलप्ड होना चाहिए, हमारे नेशन का एकदम अच्छा होना चाहिए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा होना चाहिए, तभी जो इंडिया है ना दोस्तों ये एक सुपर पावर नेशन का नाम हमें मिलेगा। चाहते हो कि नहीं मिले? बिल्कुल मिले, है ना दोस्तों। चलिए अब इस लेसन को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट हो चुका है लेकिन थोड़ा और डीप में जाते हैं। देखिए, Indian economy is a rural economy. Sir क्या कह रहे हो आप, मतलब कि बताओ ना सर, कुछ समझा नहीं। इंडियन इकोनॉमी, इंडियन इकोनॉमी दोस्तों ये एक ऐसी इकोनॉमी है जहाँ पे आपको पता है हमारा जो नेशन है, हमारा देश इंडिया के बारे में है ना, यहाँ पे दोस्तों रूरल ऐसा कहते हैं दोस्तों, रूरल यानी कि क्या, कनेक्ट करो एग्रीकल्चर रिलेटेड कोई भी काम वगैरह चल रहा है। तो मतलब सर आप ये कहना चाहते हो कि इंडिया की जो इकोनॉमी है, इंडिया के पास जो पैसे है, ये ज्यादातर एग्रीकल्चर सेक्टर पे डिपेंड है। बिल्कुल, Indian economy is rural economy, that is 68% population in rural. इसका मतलब ये दोस्तों हमारा जो इंडिया है, ठीक है, हमारा जो पॉपुलेशन है यहाँ पे दोस्तों, पॉपुलेशन मतलब हमारे देश में कितने देशवासी है, इस देशवासी में 68% लोग जो है ना दोस्तों थोड़े से अनडेवलप्ड एरिया में रहते हैं और इनका जो बिजनेस होता है दोस्तों, इनके जो जहां से पैसे अर्न करते हैं, ये पूरा पूरी तरह से पता है किस पे डिपेंड होते हैं, एग्रीकल्चर। ये यहाँ पे ये पॉइंट कहना चाहता है कि 68% पॉपुलेशन रूरल में है और वो पूरी तरह से एग्रीकल्चर पे सीमित है। देखो यार बहुत बड़ी बात है ये, मतलब अच्छी बात है कि हम एक एग्रीकल्चर, आपको भी पता है दोस्तों अगर हमें क्या एक ह्यूमन लाइफ है, वो जिएंगे कैसे, खाना मिलेगा तब, है ना। तो ये तो एक बहुत अच्छी बात है कि इंडिया का जो पॉपुलेशन है वो 68% रूरल पर डिपेंड करता है। लेकिन दोस्तों अब ये गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि ये जो 68% जो लोग हैं ना, है ना, इनको खुशी दे यार। ये लोग एग्रीकल्चर का काम कर रहे हैं, बहुत मेहनत का काम है और इसमें प्रॉफिट भी थोड़ा सा कम होता है, लेकिन ये एक बेचारे है यार, ये हमारा सोच रहे हैं, हमें खाने को, मतलब हमें खाने के लिए फल दे रहे, फ्रूट्स दे रहे, जो भी दे रहे हैं ना, मतलब समझ रहे हो। तो गवर्नमेंट की ड्यूटी है इन लोगों का केयर करना। तो चलिए 68% रूरल में था और बाकी जो है ना वो अर्बन में। तो मतलब दोस्तों फिलहाल आप रूरल समझे ना क्या हो रहा है, मतलब ये एक ऐसा एरिया जो कि पूरी तरह से एग्रीकल्चर पे डिपेंड है। वहाँ पे ना यार इतनी बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर्स नहीं है, एकदम बड़े बड़े रोड्स नहीं है, मॉल नहीं है, एंटरटेनमेंट के लिए बहुत ही कम सुविधा है। वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आपको एग्रीकल्चर वाली इंपॉर्टेंस चीजें दिखने को मिलेगी। जैसे कहा जाता है कि हमारे जो इंडिया है ना, यहाँ पे जो विलेजेस होते हैं इनको एज अ रूरल कंसिडर किया जाता है। चलिए चलते हैं, आप समझते थोड़ा सा और डीप में जाएंगे। अभी तो लेसन का स्टार्ट किया है, टेंशन मत लो, बहुत ही सिंपल लेसन है, बहुत सिंपल लेसन। अपन दो लेक्चर में फिनिश करने वाले हैं इसको। ये लेसन इतना आसान है, हाँ, लेकिन ये लेसन में आपको करना पड़ेगा सेल्फ स्टडी। चलिए rural development, अब कंसेप्ट पे आते हैं। रूरल आपने समझा, रूरल को सर डेवलप क्यों करना है? अभी तो हमने सीखा ना, अगर देश का कोना कोना डेवलप होगा तभी हमारा देश इंडिया जो है पूरे विश्व भर में अपना नाम कमाएगा, एक सुपर पावर नेशन बनेगा, है ना, ये हमने सीखा। चलिए rural development तो सीखा सर, मतलब लेकिन सर rural development में होता क्या है, आओ समझते हैं। rural development ये क्या है दोस्तों, ये एक स्ट्रेटेजी है। स्ट्रेटेजी सर कौन बनाता है? ये एक ऐसी स्ट्रेटेजी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बनाती है। क्यों बनाती है sir? To improve the economy, मतलब economy and social life of a specific group of a people which are staying in that particular area, and that particular area is rural area. मतलब कि चलिए ये तो इंग्लिश की लैंग्वेज थी, इसको मारते हैं इग्नोर। rural development दोस्तों ये एक स्ट्रेटेजी है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बनाती है rural development के लिए। लेकिन तुम ही सोचो ना यार, तुम तो शहर में रहते हो, बड़े बड़े खुद का स्वार्थ सोच रहे हो, कितने खराब लोग यार, कितने सेल्फिश हो। वही तुम्हारे पीछे देखो एक गांव है, है ना, एक गांव है, उसका नाम एक्स वाई जी गांव है। वहां पे पता है, वहां पे अच्छी स्कूल्स नहीं है, वहां पे लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए उतनी सुविधाएं नहीं है, हॉस्पिटल भी बहुत कम है। लेकिन वहां पे जो है ना पूरा, फिर तुम सोचो कि सर वहां के लोग करते क्या होंगे यार, पूरा लैंड अगर पूरी तरह से खाली है, पूरा गांव पूरा खाली है, तो तुम वहां करते क्या हो? वहां पे वो लोग दोस्तों एग्रीकल्चर करते हैं, इसलिए उसे रूरल एरिया कहाँ थे, अभी तो हमने सीखा ना इतना। अब दोस्तों ये जो है ना rural development, इनका मेन मकसद यही है कि जो भी वो ऐसे गांव में रहते हैं ना, वो ऐसे दूर एकदम छोटे से गांव में है जहाँ पे कुछ है ही नहीं करने को, ऐसे लोगों को ये लोग मदद करते हैं। और ये जो मदद करने, जो हमें मदद कर रही है, कौन कर रही है? Government of India. ये जो वो लोग मदद कर रहे हैं, ये लोग जो सहायता कर रहे हैं ऐसे लोगों को, इस कंसेप्ट को कहते हैं rural development. एकदम आसान सा है, कोई प्रेशर ना लो, एक बार ये रीड करो, थोड़ा अपने आप को समझाओ, अभी तुम छोटे नहीं रहे हो।
पांचवा लेसन पे आ चुके हैं हम, तुम्हारे साथ मेरी अंडरस्टैंडिंग भी बहुत अच्छी तरह से बढ़नी चाहिए। और देखो ऑनेस्टली बोलो ना दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल लेसन है। मैं तुम्हें इनफैक्ट ये कहूँगा कि नाइन्थ एंड टेंथ में तुमने इससे हार्ड चैप्टर्स पढ़े होंगे, ठीक है। तो अब तुम ही सोचो यार कितना आसान है, थोड़ा सा फोकस करने की कोशिश करो, कोई टेंशन मत लो, अभी तो स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट हो रहा है, मोमेंटम बिल्ड होने दो, जैसे मोमेंटम बिल्ड होगा तुम्हें भी मजा आएगा। चलिए रूरल डेवलपमेंट में दोस्तों यहाँ पे चार चीजें कंसिडर है कि एक जगह को आप डेवलप करना चाहते हो, है ना, कैसे करोगे, उसमें क्या क्या चीज़ों को कवर करोगे, बहुत बेसिक सी है। पहला तो है एग्रीकल्चर, वहाँ पे जो एग्रीकल्चर हो रहा है ना, हम उसके एग्रीकल्चर को और बेटर करने की कोशिश करेंगे। विलेज इंडस्ट्रीज, विलेज है, है ना, विलेज है, अब ऐसा तो नहीं हम उसको इग्नोर मारेंगे, अरे तुम करो एग्रीकल्चर कोई बात नहीं, लेकिन वहाँ पे फैक्ट्रीज भी तो लगाओ, क्या पता फैक्ट्रीज लगाओ, तुम्हारे यहाँ पे लोग आएंगे रहने, तुम्हारा ही फायदा होगा, फैक्ट्रीज लगा लो। चलिए ये भी अच्छा है सर। एजुकेशन, अब देखो तुम चाहते हो ना तुम सिर्फ एग्रीकल्चर ही नहीं करो, और अगर तुम चाहते हो एग्रीकल्चर भी करूँ तो लेकिन अच्छे स्केल पे अच्छे नॉलेज के साथ एग्रीकल्चर करूँ, तो इनफैक्ट सब कुछ घूम फिर के किस पे आता है, एजुकेशन पे। एजुकेशन ही आपको पता है दोस्तों पावर है, अगर आपके पास एजुकेशन है तो आप कुछ भी कर सकते हो। तो गवर्नमेंट चाहता है वो जो विलेज के लोग हैं, जो रूरल एरिया में रहते हैं, जो बहुत ही दूर रहते हैं, जहाँ पे डेवलपमेंट के नाम पे कुछ भी नहीं है, इनकी थोड़ी सी सहायता करे। कैसे सहायता करेंगे सर? ये चार वे में ऐसे सहायता करते, ऐसा यहाँ पे बताना चाहते हैं। सर्विस प्रोवाइड करती है, जो भी उन्हें चाहते हैं, उन्हें रहने के लिए घर चाहिए थोड़ा सा, ठीक है घर दे दिया, पानी चाहिए, अच्छा पानी चाहिए पीने को, ठीक है एक वेल बना के दे दिया, या फिर एक बोरिंग्स वाली सिस्टम जहां से पानी को प्यूरिफाई कर सके वो सब लगा कर दे दिया। दोस्तों ये सब आता है सर्विसेज में। तो एक रूरल एरिया को डेवलप जो करते हैं ना, कुछ इस तरह से डेवलप करते हैं। देखिए दोस्तों फिलहाल हमने रूरल क्या होता है वो समझा, हमने rural development in India क्यों करना है वो समझा, क्योंकि हमें इंडिया को सुपर पावर नेशन बनाना है, हम सब एक फैमिली है, हम सब एक साथ में चलना चाहते हैं, इसके लिए रूरल डेवलपमेंट एक बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर जैसे दोस्तों अब मैं मुंबई में रहता हूँ, अगर सिर्फ पूरे इंडिया में सिर्फ अपन मुंबई को ही डेवलप करते जाएंगे, सब कुछ वहाँ पे बड़ी इमारतें, वहाँ पे ही मेट्रो, सब कुछ जो जो आप चाहो वहाँ पे ही, लेकिन दोस्तों ऐसे हमारे इंडिया को एक हम सुपर पावर नेशन बोलेंगे क्या? नहीं ना। क्या इंडिया में सिर्फ मुंबई है? नहीं ना। इंडिया में कितने सारे स्टेट्स है, कितने सारे विलेजेस है, कितने सारे टाउन्स है, वो सभी को भी तो इम्प्रूव करना पड़ेगा, उन सभी का भी तो डेवलपमेंट करना पड़ेगा। और अगर सब डेवलप हो जाएंगे उसे कहते हैं, तब जाके इंडिया बनेगी सुपर पावर नेशन। और हम जो प्रोसेस में है ना, एक एक जगह को डेवलप कर रहे हैं, इसे कहते हैं रूरल डेवलपमेंट। तो यार देखो इतना बड़ा हमने अब तक सिर्फ इंट्रोडक्शन समझा, और ये इंट्रोडक्शन ना यार दोस्तों बहुत ज़रूरी था। अब क्योंकि इसके बाद तुम्हें ये लेसन एकदम हलवा लगेगा, अरे बहुत आसान सा लेसन है, मेरे को हंसी आ रहा था जब मैं ये बोर्ड पे लिख रहा था, मतलब भाई ये सब है यार कितना आसान है। फिर मैं भी ऐसा सोचता था यार काश मैं भी वापस इलेवेंथ में आ जाऊँ और मतलब थोड़ा सा पढ़ाई करूँ वापस, टॉप वगैरह करूँ, है ना।
चलिए आओ समझते हैं। अब दोस्तों रूरल ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर मतलब कि जो रूरल एरिया है, है ना, रूरल समझ रहे हो ना, जहाँ पे बिल्कुल भी डेवलपमेंट नहीं है, करने को कुछ नहीं है, सिर्फ आप एग्रीकल्चर करोगे ज़्यादा से ज़्यादा। अब वहाँ पे दोस्तों किस तरह के बिजनेसेस होते हैं, बहुत बेसिक से तुम्हें आता है, तुम्हारा एक रिवीजन कराता हूँ। वहाँ पे तीन सेक्टर्स है, हाँ हाँ, एग्रीकल्चर सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर और सर्विस सेक्टर। यार कितने बार सीखा है हमने ये। एग्रीकल्चर सेक्टर दोस्तों तीन तरह में डिवाइड है, पहला एलाइड सेक्टर और दूसरा एग्रीकल्चर सेक्टर। अब एग्रीकल्चर सेक्टर कंसिस्ट करता है छोटे फार्मर्स, छोटे से थोड़ा सा बड़ा फार्मर्स और बड़े से थोड़ा एकदम बड़ा फार्मर, ये कहना चाहता है लो। ठीक है सर समझिए। और एलाइड सेक्टर में क्या आता है सर, ये ऐसे लोग जो गांव में है, है ना, ये लोग क्या करते हैं, प्लांटेशन करते हैं, तरह तरह के प्लांट्स उगाते हैं बहुत ही सुंदर सुंदर तरीके से, वहां पे फॉरेस्ट बना देते हैं, मतलब प्लांट्स उगा उगा के, और फिशिंग करते हैं। तो ये सब जो लोग करते हैं ना दोस्तों, ये आते हैं एलाइड सेक्टर में। एलाइड सेक्टर में आ गए, पहला सेक्टर समझ गया रूरल और मतलब ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर, यहाँ पे लोग काम क्या करते हैं, है ना, जीने के लिए काम करना पड़ेगा ना, तो एग्री वहाँ के लोग भी काम करते हैं भाई, ऐसा नहीं कि सिर्फ तुम ही कर रहे हो, वहाँ के लोग भी करते हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर में इस तरह से काम करते हैं, ये हमने सीखा। अब चलते हैं इंडस्ट्रियल सेक्टर पे। दोस्तों देखिए, पहले तो मुझे आप बताओ इंडस्ट्रियल सेक्टर यानी कि क्या, एक ऐसा सेक्टर जहाँ पे रॉ मटेरियल्स को लेते हैं और वहां पे प्रोड्यूस करते हैं, है ना। इंडस्ट्रियल सेक्टर में हमने यही सीखा था, यहाँ पे भी वही सेम है। देखिए ये एक इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटी यानी कि पैसे का इन्वॉल्वमेंट है, is concern with the processing of raw materials आपको आता है, and manufacture of goods in factories ये भी आपको आता है। Small scale factories, small scale industries याद करो, हमने ओसीएम में लेक्चर नंबर थर्ड में सीखा था, आपको भी पता है। देखो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज मतलब एक छोटे छोटे लोग जो चाहते हैं वो भी बिजनेस करे, याद आ रहा है कि नहीं? OCM lecture number lesson number third की बात कर रहा हूँ, बच्चा नाच रहा है वहां पे, सर आता है, वेरी गुड, ठीक है। तो ये आता है दोस्तों इंडस्ट्रियल सेक्टर में। और ये सबसे आसान सर्विस सेक्टर। देखो दोस्तों सर्विस यानी कि क्या, कभी तुमने सोचा है एक टीचर जैसे मैं हूं तुम्हारे लिए, मैं तुम्हें क्या कर रहा हूं, मैं ना दोस्तों तुम्हें सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूं। बच्चा कह रहा सर कैसी सर्विस दे रहे हो आप, मैं आपको मेरी नॉलेज शेयर कर रहा हूँ, है ना। अब ये सब क्या है, ये सब मुझे आता है, ये मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। मैंने आपको जो शेयर करा इसे दोस्तों कहते हैं एक सर्विस दे रहा हूँ मैं। जैसे दोस्तों मेरी, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, ठीक है, तुम्हारा फेवरेट, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैंने तुम्हें अकाउंटेंसी की सर्विस दी, है ना, तो मैं किस में आ जाऊंगा, सर्विस सेक्टर में। सर्विस सेक्टर को दोस्तों टर्शियरी सेक्टर भी कहते हैं। यार कितने बार पढ़ा है हमने ये, services to businesses as well as final customers आता है। ये बड़े बड़े बिजनेसमैन को भी देते हैं सर्विस, ये छोटे छोटे बच्चों को भी देते हैं, ठीक है सर। अब ये कैसे सर्विस देते हैं, अब ये तो तुम्हें आता है यार, अकाउंटिंग सर्विस अभी हमने सीखा। एक प्लम्बर, हाँ हाँ, फिर मैं अपना मैकेनिक, अपना क्या है दोस्तों कंप्यूटर सर्विस, टूरिज्म, ये सब किसमें आते हैं सर्विस, इसमें टीचर भी आता है, है ना। ये क्या एक, फिर दोस्तों देखिए ट्रेडर्स, अब इसमें ट्रेडर्स भी कंसर्न होते हैं, मतलब जो ट्रेडर्स होते हैं, ट्रेडर्स में याद करो ओसीएम पूरी तरह से आपको याद करना है। ट्रेडर्स, ट्रेडर्स में क्या क्या होता था सर, एक तो होता था होलसेलर, रिटेलर, याद आ रहा है कि नहीं, याद करो यार तुम किधर हो, है ना, ये सब हमने सीखा हुआ है। तो हमारे जो मतलब देखिए अब दोस्तों पहले मेरी बात सुनिए, ये जो हमने किया ना, ये क्या बता, ये क्या बताना चाहता है पता है, ये बताना चाहता है कि रूरल क्यों? रूरल एरियाज जो है, रूरल एरिया समझे ना, जहाँ पे कुछ भी नहीं है सर करने को, पूरी तरह से एक बंजर जमीन है, कुछ नहीं, दूर दूर तक देखा तो कुछ नहीं दिखा, लेकिन वहां पे जो लोग हैं ना वो भी कुछ काम करते हैं, और वो लोग क्या काम करते हैं वो हमने सीखा। कंफ्यूज नहीं होना, देखो यार बेसिक है, इसमें टाइम वेस्ट नहीं कर सकता, आपको भी पता है, क्योंकि हमने ये ओसी में भी सीखा है दोस्तों, एसपी में भी सीखा है, अब तो इकोनॉमिक्स में भी आ गया है, ठीक है। मुझे अपसेट नहीं करना है तुम्हें, ठीक है। कोई बच्चा यहाँ से डाउट मत पूछना यार, बहुत ना मतलब रो दूंगा मैं अभी बस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये आज का दोस्तों आखिरी स्लाइड है, हार्डली फाइव मिनट्स लगेगा, हंसते हुए इसको फिनिश करेंगे, और बहुत ही बच्चे वाला टॉपिक है, ये एग्जाम में बन सकता है। सीखने को तैयार? चलिए, rural development in India, मतलब कि दोस्तों ये जो रूरल डेवलपमेंट है, है ना, ये सर कब से कह रहे हैं रूरल डेवलपमेंट करेंगे, रूरल डेवलपमेंट करेंगे, जो मतलब गवर्नमेंट है वो कह रही है हम रूरल डेवलपमेंट करेंगे, लेकिन सर ओ गवर्नमेंट वाले अंकल करोगे कैसे ये तो बताओ। देखो यार दोस्तों, रूरल डेवलपमेंट जो है ना, इसको सुधारने के लिए, मतलब जो ऐसे बैकवर्ड एरियाज है उनको हम एक टाउन बनाए, टाउन से सिटी बनाए, है ना, तो ये क्या है, ये एक रूरल डेवलपमेंट है। अब ये क्या है दोस्तों, ये कौन करता है, गवर्नमेंट करती है। तो गवर्नमेंट इनके लिए ना वेरियस प्लान्स बनाती है, काफ़ी लॉज बनाती है, काफ़ी मतलब नए नए उनको फायदा देती है, नए नए बेनिफिट्स देती रहती है, सो that उनका डेवलपमेंट हो। Appropriate will lead to economic growth, मतलब कि दोस्तों ये कहना चाहता है कि अगर गवर्नमेंट ने समझिए एक अच्छा प्लान लाया और वो जो एरिया था ना एकदम खाली बंजर जमीन, गवर्नमेंट ने ना सोचा था वहां पे मैं फैक्ट्री लगाऊंगी, और भाई साहब वो फैक्ट्री इतनी चली इतनी चली कि आप पूछो मत। तो क्या हुआ, फायदा हुआ, फायदा इनका भी हुआ और पूरे इंडिया का भी हुआ। तो ये कहना चाह रहा है, ठीक है, कोई बच्चे से बात है। चलिए चलते हैं यहाँ पे पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटेशन, मतलब कि दोस्तों एक ऐसा, देखिए पेन कहाँ पे भाई, तुम्हारे लिए एक मिनट एक्स्ट्रा। ये दोस्तों एक ऐसा एरिया है, ये पूरी जमीन है, खाली जमीन है, खाली जमीन, यहाँ पे ना ऐसे रहने के लिए सिर्फ हट है, छोटे छोटे हट्स बोलते हैं ना, झोपड़ी, ठीक है, झोपड़ी है। अब यहाँ पे मैं रहता हूँ, मेरे साथ बहुत सारे लोग रहते हैं, ड्राइंग पे इग्नोर मारो। अब ये क्या है दोस्तों, ये एक इंडिया का पार्ट है। अगर यहाँ पे इंडिया में अगर ऐसे एरियाज डेवलप नहीं होंगे, इंडिया का फिर डेवलपिंग कैसा होगा, इंडिया का डेवलपमेंट कैसा होगा अगर ऐसे छोटे छोटे एरियाज को हम अगर इग्नोर मार दे। इंडिया का पार्ट है ना, लात मार के तो इनको भगा नहीं सकते, हमारे देश का पार्ट है। अब दोस्तों गवर्नमेंट चाहती है कि एरियाज को डेवलप करे। यार बेचारे देखो रो रहा है, ये जो गौरव सर है ना तुम्हारा, रो रहा है, रो रहा है बेचारा, इसके पास रहने को घर नहीं है, अच्छा पानी को पीने को पानी नहीं है, नहाने को भी पानी नहीं है, और नहीं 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 मतलब ठीक है समझ रहा हूँ ना, भावना पहुंची ना। चलिए पब्लिक हेल्थ एंड सैनिटेशन, दोस्तों सैनिटेशन में आता है कि वहाँ पे अच्छा हाइजीन नहीं है, वहाँ पे अच्छा पानी नहीं है, और पब्लिक हेल्थ में आपको पता है हॉस्पिटल नहीं है। तो अब गवर्नमेंट आई मेरे पास, है ना, गवर्नमेंट अंकल आई, गवर्नमेंट अंकल ने हमारे इस बंजर जमीन पे जहाँ पे हमारे सिर्फ तीन झोपड़ी थी, अब यहाँ पे गवर्नमेंट ने हॉस्पिटल बना दिया, ठीक है, और यहाँ पे एक नल भी लगवा के दिया है हमें।
ये ऐसा ऐसा करता हूँ मैं, उसको पुल करता हूँ, वहां पे जाके पानी पीता हूँ, ठीक है। तो ये था दोस्तों फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट है लिटरेसी रेट। आओ इसको भी समझते हैं दोस्तों। अब ये जो लिटरेसी रेट है ना, यहाँ पे क्या सीन है, ये कौन है, ये मैं हूं, मैं हूं भाई साहब एकदम अनपढ़, मुझे कुछ नहीं आता। बच्चा कह रहा सर वो तो कुछ भी नहीं आता। अरे ए भाई एग्जाम्पल दे रहा हूँ, जैसे अगर मुझे कोई बोलेगा ना ए के बाद क्या आता है तो मैं बोलूंगा सी, मैं इतना अनपढ़ हूँ। तो गवर्नमेंट चाहती है भाई ए बी सी डी तो सीख ले, है ना, नाम खराब कर रहा है हमारे देश का, देश का नागरिक है ना तू, अगर तुझे नहीं आएगा तो ओवरऑल नुकसान तो हमारे देश का नाम का है ना, ठीक है तुझे भी सिखाते हैं। तो गवर्नमेंट आई मेरे पास, मेरे को ना थोड़ा पढ़ा कर गई। अब तुम्हारा भाई बराबर सी के बाद डी बोलता है। चलिए लिटरेसी रेट मतलब जो एक एरिया है वहाँ पे अगर लोग इतने इंटेलिजेंट नहीं है, उनके पास एजुकेशन नहीं है, तो गवर्नमेंट ने ना ऐसे प्लान्स बनाए सो that वो उनको एजुकेशन दे सके। एम्पावरमेंट्स ऑफ वुमेन, अब आपको भी पता है दोस्तों एक रूरल एरिया है, वहाँ पे ना ऐसा पाया जाता है कि लोगों की सोच इतनी फैली हुई नहीं है, जितनी लोग ना सिटीज एंड टाउन्स में जितना फ्री रहते हैं उतना ही दोस्तों वो लोग विलेजेस में नहीं रह पाते हैं, है ना, क्योंकि थोड़े से ओल्ड टाइम ओल्ड स्कूल वाले लोग हैं यार। तो वहाँ पे ना दोस्तों आपको भी पता है पुराने ज़माने में हमारे इंडिया में क्या होता था, वुमेन्स को ना इतनी रिस्पेक्ट नहीं मिलती थी, जबकि वो बहुत ज़्यादा डिजर्व करते हैं ऑब्वियसली, और वो लोग बहुत मेहनती है। तो बस यार बेचारे उनकी यार उनकी मेहनत को हम इग्नोर नहीं कर सकते। वो अगर मेहनत करेंगे, हमें इंडिया को क्या बनाना है, सुपर पावर बनाना है, अल्टीमेट गोल क्या है, है ना। तो आप और मेरे या फिर किसी मेल मेंबर के काम करने से तो ही बनेगा क्या? नहीं ना। अगर हम सब साथ में मिलके काम करेंगे तभी इंडिया कितना जल्दी आगे जाएगा, आप ही बताओ, है ना। तो हम ये प्यारी प्यारी वुमेन्स जो है इनको कैसे इग्नोर कर सकते हैं, इनको भी हम आगे बढ़ाएंगे, इनको भी हम बोलेंगे तुम बिजनेस करो, जो चाहे वो करो, आगे आओ एकदम, घर पर रहने की जरूरत नहीं है। एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन, उनको भी चांस देना, उनको भी अपॉर्चुनिटी देना। Enforcement of law and order. अब यहाँ पे ना ये जो विलेज था, है ना, यहाँ पे जो तुम्हारा जो भाई है ना यार गोल्डी भाई, इसका राज बहुत चलता है, ये यहाँ का दादा है, गुंडा है ये, है ना। तो अभी क्या हुआ, गवर्नमेंट आई, मेरा कॉलर पकड़ी, क्या रे, हाँ हाँ, विलेज के लोगों पे क्या क्या करता है, टैक्स वसूलता है, बोलता है गवर्नमेंट, मतलब कि गोल्डी भाई जो है ना यहाँ का गवर्नमेंट बन के फिर रहा है। गवर्नमेंट गवर्नमेंट जो है हमारी मेरे पास आई, मेरे को सट से चमाट मारा, और मैं चमाट मारते ही अपन, ठीक है। तो अब क्या हुआ दोस्तों, गवर्नमेंट आई वहां पे, वो लोग ने ना अपना खुद का लॉज बनाया, खुद का मतलब कि ऐसे लॉज जो पूरे इंडिया में चलते हैं ना, अपने मन से कुछ भी लॉज नहीं बनते, ठीक है। चलिए लैंड रिफॉर्म्स, यानी कि दोस्तों देखो अब ये जो विलेज है इतना बड़ा, यहाँ पे ना साइड में भी एक लैंड थी, पर ये लैंड पे कुछ काम नहीं हो रहा था, खाली पड़ी है लैंड, कुछ तो करो। तो गवर्नमेंट आई भाई साहब और वहां पे उस जगह को डेवलप करने लगी। तो ये भी दोस्तों रूरल डेवलपमेंट के पार्ट में आएगा।
इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, अभी हमने यहाँ पे सीखा था ना, ये हमारा पूरा विलेज है, यहाँ पे हॉस्पिटल बन गया, गवर्नमेंट बोलती है स्कूल नहीं है तुम्हारे पास, चलिए यहाँ पे स्कूल भी बना देते हैं। तो एंटरटेनमेंट करना है तुम्हें, हाँ डिस्को बनवाओ, चलिए यहाँ पे डिस्को बनवा दिया हमने। तो गवर्नमेंट क्या हो रहा है, डेवलप हो रहा है, आ रही है तुम्हारी जगह पे जहाँ पे कुछ नहीं है वहां पे आके डेवलपमेंट कर रही है। ये क्या दोस्तों, अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट। अब देखो यार, चलो एक और एग्जांपल से समझते हैं। ये जो है ना, यहाँ पे एक एक लड़का रहता था एक गाँव में, ये लड़के का नाम था गौरव। अब ये जो गौरव जो है ना दोस्तों, ये ना खुद की फैक्ट्री खोलना चाहता था, मेहनती आदमी, ये खुद की फैक्ट्री खोलना चाहता था, लेकिन बोलने से नहीं, पैसे भी लगते हैं। ये भाई बेचारा गरीब आदमी, तुम्हारे भाई जैसा गरीब आदमी, मैं भी गौरव, ये भी गौरव, ये भी गरीब, मैं भी गरीब। तो क्या हुआ दोस्तों, मेरे को चाहिए था पैसा, क्योंकि मुझे करना है फैक्ट्री, मुझे खोलनी है फैक्ट्री, मुझे चाहिए पैसा, लेकिन हम दोनों ही गरीब है। अब क्या करें आप बताओ। बच्चा कह रहे सर घर पे जाओ, हाँ हाँ, बच्चा कह रहे सर कूद के मर जाओ, अरे भाई कैसे बच्चे भाई। लेकिन देखा तुम लोग तो मेरा साथ नहीं दोगे, लेकिन दोस्तों जो गवर्नमेंट है जिनको ना हमारे देश की डेवलपमेंट करनी है, वो ऐसे बेचारे लाचारे पे आते हैं, ये बेचारे के पास आएंगे, बोलेंगे बेटा क्या हो गया, पैसे चाहिए तेरे को, अच्छा फैक्ट्री बनाने का, अरे क्या बात है, हाँ उनका प्लान सुनेंगे, गौरव भाई का प्लान सुनेंगे, अच्छा प्लान तो अच्छा लग रहा है, मेरे को लग रहा है ये बंदा बिजनेस कर सकता है, फैक्ट्री भी बना सकता है, ठीक है मैं ना दोस्त, मैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का मेंबर हूँ, ये ले पैसे, जा फैक्ट्री बना। तो यहाँ पे क्या हुआ दोस्तों, गवर्नमेंट चाहती है ये जो एरियाज है ना जहाँ पे लोगों के पास उतनी सुविधाएं नहीं, उतनी फैसिलिटीज नहीं है, फैसिलिटीज नहीं है ना यार, उसके पास पैसे नहीं थे या उसके पास रहने को घर वगैरह नहीं था, तो गवर्नमेंट चाहती है ये बेचारों को मदद करे। अगर हम इन्हें मदद करेंगे इनका डेवलपमेंट होगा, ये भी खुश रहेंगे, और साथ ही साथ ओवरऑल बेनिफिट किसको मिलेगा, हमारे देश को, इंडिया को, ठीक है। तो वो लोग ने मुझे क्रेडिट दिया, हाँ पर मुझे आके फ्री में पैसा नहीं देंगे। मेरे को अगर उन लोगों ने सौ रुपये दिया तो मुझे बोलेंगे आज एक महीने बाद आना और एक सौ दस रुपये चुकाना, मतलब यहाँ पे दस रुपये क्या हुआ एज अ इंटरेस्ट, है ना। इतना तो समझते हो भाई बैंक कैसे काम करती। एजुकेशन ऑफ पॉवर्टी, हमने ऑलरेडी इस पॉइंट को कवर कर रखा है। अगर कोई एक ऐसा बच्चा है, ये गांव में भी एक ऐसा बच्चा है जिसके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है, एकदम मतलब थोड़ा सा बहुत ही ज़्यादा लोअर एरिया फाइनेंशियल सिचुएशन है बेचारे की। अब इसे क्या, इसे पॉवर्टी कहते हैं पहली बात तो। अब ये बेचारों को हम इग्नोर नहीं कर सकते ना यार, वो हमारे देश का नागरिक है, भले ही वो थोड़े से बहुत ही ज़्यादा पीछे वाले लोगों से आता है, लेकिन हमारा काम है एज अ देश को हमें पूरी तरह से डेवलपमेंट करना है। अगर हम बेचारों को इग्नोर कर देंगे तो देश को पूरा डेवलपमेंट कैसा होगा? आपको भी पता है दोस्तों, देखिए देश का डेवलपमेंट कब होगा, अगर हमारे यहाँ पे जितने भी स्टेट्स है, जो हर एक आदमी आपको इंडिया में दिखता है, अगर उसका डेवलपमेंट होगा तभी ही पूरा हर एक आदमी, हाँ लाइक जब मैं कह रहा हूँ दोस्तों हर एक आदमी, यानी कि हर एक आदमी, जैसे अभी आपको भी पता है, है ना, हमारे देश में कितने सारे लोग हैं, पॉपुलेशन आपको भी पता है कितने करोड़ों में है, कितने आपको भी पता है कितने लाखों में। अगर वहाँ पे हर एक लोग, हर एक आदमी का हम पकड़ के उसकी डेवलपमेंट कराएंगे तभी हमारा नेशन एक सुपर पावर नेशन बनेगा। तो बस इंडिया जो है ना, हमारे जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ये ये लोगों के पास इसके लिए आते हैं क्योंकि अगर इनका डेवलपमेंट होगा तभी हमारे इंडिया का होगा। तो ये लेसन जो है हमें वही सिखाना चाहता है। तो दोस्तों इसी के साथ देखो यार, ये वाले लेक्चर को हम यहाँ पे एंड करते हैं ना। काफ़ी बोरिंग सा चैप्टर है क्योंकि इसमें सीखने लायक जैसा कुछ है नहीं। आ, मैंने खैर थोड़ा सा ज़्यादा समय लिया इस चैप्टर में, तो इंट्रोडक्शन पार्ट में, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर आपने सिर्फ ये पार्ट समझाना या फिर जो मैंने कहा था वो समझाना, ये लेसन को सीखने के लिए उतना काफ़ी है, ठीक है। तो बाकी फिर दोस्तों यार इस लेक्चर में यहाँ पे एंड करते हैं। दो लेक्चर का ये लेसन होने वाला है। मिलूंगा आपसे इकोनॉमिक्स के लेसन नंबर फिफ्थ में सेकेंड लेक्चर में, ठीक है। तब तक आपको क्या करना है, जितना भी आपने पढ़ा आपको सेल्फ स्टडी करनी है, नहीं तो आपको दिक्कतें फेस करने को पड़ सकती है भाई, देख लो यार। बाकी तुम्हारे भाई का इंस्टाग्राम आईडी है यार, यहाँ पे फॉलो वगैरह कर लो, तुम लोग कर नहीं रहे हो और आजकल तो खैर ज़्यादा ही प्यार बांट रहे हो, कर भी रहे हो तो, तो अच्छा लगता है काफ़ी, हमें भी मोटिवेशन आता है कि भाई चलते हैं, पढ़ाई पढ़ाते हैं बच्चों को, हम तो टॉप नहीं कर सके उनको करवाते हैं, है ना। चलिए फिर दोस्तों इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करते हैं, मिलता हूँ सभी से नेक्स्ट लेक्चर में jrtutorials में, फॉलो करना है, ठीक है। चलिए फिर, और बताना कमेंट सेक्शन में मजा आ रहा है कि नहीं पढ़ने में इकोनॉमिक्स, और आपका तीनों में से फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है और आपको पढ़ने में सबसे ज्यादा कौन सा सब्जेक्ट मजा आता है। चले चलो फिर भाई, तुम्हारा दिमाग और नहीं गाऊंगा।